नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Bihar daroga के लिए जो है प्रैक्टिस सेट आपका डेली बेसिस पे जो है करवाया जा रहा है और भर्ती दोस्तों हमारा कभी भी आ सक आ सकता है, तो उसके लिए आप सभी लोग तैयार रहिए और डेली बेसिस पे जो है सेट लगाइए और अपने कमियों को सुधारिए, क्योंकि अभी आप अपने कमियों को नहीं सुधारेंगे तो कहीं ना कहीं आप परीक्षा में जो है फेल हो जाएंगे। तो हम ये नहीं चाह रहे हैं कि आप सभी लोग परीक्षा में फेल हो, अपना रिवीजन बेहतर कीजिए और अपना स्कोर हर एक सेट में सोचिए कि हमारा सत्तर प्लस हमारा जो है प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन हो। चलिए आज हम प्लेटफार्म का प्रैक्टिस सेट देखेंगे जो आपका नया प्रैक्टिस सेट आया हुआ है। पहला है कि सिंधु सभ्यता के लोग निम्न में से किस धातु से परिचित नहीं थे? आंसर हो जाएगा दोस्तों लोहा। लोहा से परिचित नहीं थे, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए लोहा का ज्ञान भारत में उत्तर वैदिक काल में सर्वप्रथम हुआ हुआ था, आपको यह याद होना चाहिए। सिंधु सभ्यता में सर्वप्रथम भारत में चांदी का प्रयोग दोस्तों प्रारंभ हुआ था। सिंधु सभ्यता एक तरीके से देखा जाए तो कांस्य युगीन सभ्यता सभ्यता थी। अगला हमारा प्रश्न है कि सर्वाधिक प्राचीन वेद ऋग्वेद, जिसमें आंसर हो जाएगा ईश्वर संतुति के मंत्र में, यानी ईश्वर संतुति के मंत्र हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। विश्व के प्राचीनतम धार्मिक पुस्तक आपका दोस्तों ऋग्वेद है। कौन सा है? ऋग्वेद है। कलर चेंज करते। आगे हमारा प्रश्न है कनिष्क की राजधानी, कनिष्क की राजधानी थी, तो अगर हम राजधानी की बात करते हैं तो पुरुषपुर या फिर पेशावर, ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। देखिए कनिष्क ने मथुरा को द्वितीय राजधानी घोषित किया था, मथुरा को दूसरा राजधानी घोषित किया था। कन्नौज, कन्नौज को हर्षवर्धन ने थानेश्वर के स्थान पर राजधानी बनाया। अगला प्रश्न क्या है? चीनी यात्री फाहियान निम्नलिखित के शासनकाल में भारत आया था। आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। देखिए चंद्रगुप्त मौर्य के समय मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत बनकर भारत भारत आया था। पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि का नाम क्या था? अगर हम नाम बात करते हैं कि इसका क्या नाम था दोस्तों, तो चंद्रबरदाई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो पुस्तक लिखा है और चंद्रबरदाई लाहौर के निवासी थे। आगे हमारा प्रश्न है कि अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण का निम्न में से कौन सा मुख्य कारण था? अगर हम मुख्य कारण की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा अपनी सेना की क्षमता को कायम रखना। ऑप्शन नंबर हमारा देखिए ए सही आंसर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से नोट डाउन कीजिएगा।
दीवान ए रियासत विभाग की स्थापना किस सुल्तान द्वारा किया गया? ये कौन से सुल्तान के द्वारा दोस्तों ये किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ये आपका हो जाएगा। देखिए दीवान ए रियासत दोस्तों बाजार नियंत्रण व्यवस्था की सर्वोच्च संस्था थी। दीवान ए रियासत का प्रधान जो है आपका याकूब को बनाया, याकूब को बनाया गया था, ठीक है, याकूब। अगला हमारा मैथ्स का प्रश्न है, तो आराम से आप ग्रुप में ज्वाइन होकर बनाइएगा। और एक आपका नया किताब आने वाला है Bihar daroga का, एडू ई संधान करके है, और बहुत जल्द आपका प्रैक्टिस सेट जो है करवाया जाएगा मार्केट में अगर अवेलेबल होता है तो। मुगल काल में सेना का प्रधान निम्न में से कौन था? सही आंसर हो जाएगा मीर बख्शी, ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। देखिए मीर यानी बख्शी जो है दोस्तों मुगल काल में सूबा के सैन्य प्रधान होते, होते थे, ठीक है। और मीर बख्शी द्वारा क्या लिखा गया कि सरखत, सरखत नाम के पत्र पर हस्ताक्षर के बाद ही सेना को हर महीने वेतन मिल पाता था। मराठों को एक शक्ति के रूप में किसने जो है संगठित किया है? सही आंसर हमारा हो जाएगा शिवाजी, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए शिवाजी के मंत्रिमंडल को अष्टप्रधान कहा जाता था। अष्टप्रधान में पेशवा का पद सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं सम्मान का हो, होता था। शिवाजी ने दरबार में मराठी को राजभाषा के रूप में दोस्तों प्रयोग किया था। वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस में आजाद हिंद फौज अस्तित्व में आया। आंसर हो जाएगा सिंगापुर, ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। उससे पहले आप सभी को बता दें Bihar daroga के लिए टेलीग्राम पे ग्रुप बनाया गया है, सभी लोग ज्वाइन हो रहे हैं तो आप भी ज्वाइन हो जाइए। और ये आपका टेलीग्राम पे ग्रुप चला जाए, सुबह सात बजे प्रैक्टिस सेट चल, चलता है। ये रहा नंबर, व्हाट्सअप नंबर सतासी छप्पन चौवन पैंसठ तैंतीस। आप इस पर जो है Bihar daroga लिख करके मैसेज कर दीजिए। अगला कि चंपारण जन, चंपारण जनपद में तिनकठिया प्रथा का तात्पर्य है, तो ये आपका हो जाएगा किसानों द्वारा तीन बटा बीस भूभाग पर नील की खेती करना। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। क्रांति की तलवार में धार वैचारिक वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से ही आती है। उपरोक्त प्रसिद्ध कथन जो है किस क्रांतिकारी का है? तो यह आपका हो जाएगा भगत सिंह का। ऑप्शन नंबर हमारा सी सही उत्तर हो जाएगा। किसने सर्वप्रथम यह प्रतिपादित किया है कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? आंसर हमारा हो जाएगा कॉपरनिकस। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारे यहाँ पर चौदह का डी हो जाएगा। देखिए सूर्य के संगठन में अगर देखा जाए तो 73.46% हाइड्रोजन, 24.85% हीलियम एवं 2.5% अन्य तत्व हैं। सूर्य अपने अक्ष पर पूरब से पश्चिम की ओर घूमता है। आगे हमारा प्रश्न क्या है, महासागरों में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के क्या कारण है?
कारण आपका हो जाएगा सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त प्रभाव से। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। जनगणना से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, क्या हमारा इसमें सत्य है? सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए विश्व में प्रथम जनगणना जो है स्वीडन में आधुनिक तरह का दोस्तों आ, किया गया था। थोड़ा सा हिचकी आ रही है, ठीक है, इस इग्नोर कीजिएगा। अगला है कि विश्व में सर्वप्रथम नियमित दस वर्षीय जनगणना जो है अमेरिका से प्रारंभ हुआ है। भारत में 2011 से लेकर के दो हज़ार ग्यारह में पंद्रहवीं जनसंख्या दोस्तों यहाँ पे किया गया था। भारत में सर्वप्रथम जातिगत जनगणना 1931 ईस्वी में करवाया गया था। आगे हमारा क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। देखिए आगे हमारा प्रश्न बोल रहा है कि निम्न में से कि, आ, किन तिथियों को सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर लंबवत पड़ती हैं? आंसर हो जाएगा 21 मार्च तथा 23 सितंबर को। ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। अगला है कि चीड़ के पेड़ सामान्यतः निम्नलिखित जलवायु प्रकारों में से किस एक में पाए जाते हैं? दोस्तों इसका सही आंसर हमारा देखिए 19 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उष्णकटिबंधीय मानसून। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। देखिए चीड़ के पेड़ से दोस्तों तारपीन का तेल निकाला जाता है और अधिकांश वृक्ष जो है दोस्तों सदाबहार व पर्णपाती होते हैं। विश्व में एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? आंसर हो जाएगा चीन। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं लोहा का दोस्तों तो चीन, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील हो जाएगा, ठीक है। वही अगर हम तांबा की बात करते हैं तो चील, चिली, पेरू और यू, यूएसए हो जाएगा। वी आकार की घाटी का निर्माण जो है किसके द्वारा होता है? तो युवा नदी। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। गल्फ स्ट्रीम जो है किस प्रकार की जलधारा है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा गर्म धारा है। क्या है? गर्म जलधारा है, ऑप्शन नंबर बी। आगे है कि जाफना प्रायद्वीप और श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाले पास का नाम क्या है? यहाँ पे नाम पूछ रहा है तो हो जाएगा आपका answer option number B Elephanta pass. दोस्तों Elephanta pass option number B सही हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, क्या हमारा इसमें सही है? देखिए आंसर हमारा एक और दो सही है। सियाचिन और पाकिस्तान यानी सियाचिन भारत और पाकिस्तान के बीच का हिमनदी सीमांत क्षेत्र है। सियाचिन और भारत पाकिस्तान के बीच स्थित विश्व का सबसे बड़ा ऊंचा युद्ध युद्ध स्थल है। तो आप समझ सकते हैं एक और दो दोस्तों हमारे यहाँ पे सही हो जाएगा।
भारत के कोरमंडल तट पर जो है सर्वाधिक वर्षा होती है कौन से महीने में? तो अक्टूबर नवंबर में दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। इसे शीतकालीन मानसून या फिर मानसून प्रत्यावर्तन का काल भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक जो है नकदी फसल है? अगर हम नकदी फसल की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा रबर, ऑप्शन नंबर डी। स्वतंत्र भारत में मुद्रा का अवमूल्यन प्रथम बार जो है कौन से वर्ष में किया गया है? तो यह किया गया है वर्ष उन्नीस सौ उनचास में, वर्ष उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन नंबर ए। वायुसेना दिवस किस दिन जो है मनाया जाता मनाया जाता है? अगर हम वायुसेना की बात करते हैं तो ये 8 अक्टूबर को मनाते हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा जो है तीसवें का डी सही हो जाएगा। वही अगर हम 5 अक्टूबर की बात करते हैं तो 5 अक्टूबर को हम विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। एक हमारा दिया गया 7 अक्टूबर वर्ल्ड कॉटन डे मनाया जाता है। अगला हमारा है अधिवेशन और विषय, यानी सूची एक को सूची दो में मिलाना है, मिलाते हैं। देखिए अगर हम बात करते हैं नागपुर कांग्रेस अधिवेशन तो ये आपका हो जाएगा असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव। लाहौर कांग्रेस अधिवेशन की बात करते हैं तो पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव। कराची कांग्रेस अधिवेशन यह आप यह आपका हो जाएगा दोस्तों कराची वाला हो जाएगा मौलिक एवं आर्थिक प्रस्ताव। और जो लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन जो है गरम दल और नरम दल में एकता। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन थर्टी टू नंबर कि निम्न शब्दों को सही क्रम में विन्यस्त करें जिस क्रम में उन्हें भारत के संविधान की प्रस्तावना में लिखा गया है। सही आंसर हमारा एक तीन दो, देखिए आपका संप्रभुता हो जाएगा, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक हो जाएगा और गणराज्य होगा, यानी आंसर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। जब कोई व्यक्ति ऐसे पदाधिकारी के रूप में कार्य करने लगता करने लगता है तो जिस कारण करने लगता है जिसके रूप में कार्य करने का उसे वैधानिक रूप से अधिकार नहीं है, तो न्यायालय कौन सा लेख जारी करता है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा अधिकार परीक्षा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। संसद के दोनों सदनों द्वारा अनुमोदन किए जाने पर उस तारीख से कब तक आपातकाल दोस्तों यहाँ प्रवर्तन में रह सकता है? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा छह माह, ऑप्शन नंबर सी। संसद में भारतीय राष्ट्रपति पर महाभियोग एक है, किस प्रकार का प्रक्रिया है? तो अर्धन्यायिक प्रक्रिया है, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा। देखिए अनुच्छेद इकसठ राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया से संबंधित प्रावधान है। वे केंद्र शासित प्रदेश जिनका राजस्थान में, सॉरी माफ कीजिएगा, जिनका राज्यसभा में प्रतिनिधित्व है, निम्न में निम्न में से कौन है? तो इनमें से आपका दोस्तों हो जाएगा दिल्ली, ऑप्शन नंबर हमारा देखिए थर्टी सिक्स का जो है सी सही आंसर हो जाएगा। निम्न राज्यों के निर्माण का सही क्रम बताइए।
क्या होगा आंसर? देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जैसे असम हो जाएगा, नागालैंड, गोवा और मिजोरम। ठीक है, तो आप याद रखेंगे असम का दोस्तों हुआ था आपका 1956 में हुआ था। ठीक है, और, और बात करते हैं जैसे नागालैंड की बात करते हैं तो यह आपका वर्ष उन्नीस में हुआ था। और मिजोरम, मिजोरम का दोस्तों हुआ था उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। और गोवा दिया गया है तो ये भी आपका उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, बस डेट का फर्क है। पंचायतों के निर्वाचन में चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? कितनी होनी चाहिए? तो 21 वर्ष, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न क्या है? क्वेश्चन नंबर 39 बोला है कि किसी चुंबक की लंबाई और उसके ध्रुव प्राबल्य के विषय में आप क्या कह सकते हैं जब उसे उसकी लंबाई के लंबवत दो समान भागों में काटा जाता है? सही आंसर हो जाएगा लंबाई आधी हो जाएगी और ध्रुव जो है प्राबल्य अपरिवर्तित रहेगा, यानी ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा जो है उनतालीस का बी हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, सूची एक को सूची दो में मिलाना है। चलिए इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं। देखिए मैनोमीटर दोस्तों हमारा हो जाएगा किसमें, तो गैस का दाब, फैदोमीटर आपका हो जाएगा समुद्र की गहराई, और क्रायोमीटर की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा निम्न ताप, और जो डेजीमीटर है ये आपका हो जाएगा गैस का घनत्व। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। निम्न में से किस विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग जो दोस्तों तरंग दैर्ध्य जो है अधिकतम होती है? तो अवरक्त का, इंफ्रारेड, ऑप्शन नंबर बी। फोर्टी थ्री नंबर पे बोला कि घरेलू विद्युत तार जो है दोस्तों स्थापन मूलतः है, स्थापन मूलतः है, तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? देखिए इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, समानांतर संबंध पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी युक्ति जो है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा motor, option number D right answer हो जाएगा। एक कंप्यूटर की स्मृति को प्रायः किलोबाइट या फिर मोटर मेगाबाइट मेगाबाइट द्वारा जो है व्यक्त किया जाता है, एक बाइट है। आंसर हो जाएगा आठ बाइनरी अंक, ऑप्शन नंबर ए। पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का, तो अगर हम वस्तु की बात करते हैं तो द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है, भार दोस्तों शून्य होता है। ऑप्शन नंबर हमारा बी राइट हो जाएगा। अगला है गन मेटल किसकी मिश्र धातु है?
तो तांबा, टीन और जिंक का, तांबा, टीन और जिंक, ऑप्शन नंबर डी। अगला है कि उन शराब त्रासदियों में जिनके परिणाम स्वरूप अंधता आती होती है, अंधता आदि होती है, हानिकारक पदार्थ है, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा मिथाइल एल्को, एल्कोहल हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारी जल एक प्रकार का है, भारी जल दोस्तों इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा मंदक है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है प्रकृति में अनुचुंबकीय है? तो ऑक्सीजन हो जाएगा दोस्तों, ऑक्सीजन ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सी धातु जो है बिजली की, बिजली की सबसे अधिक सुचालक, सुचालक पूछ रहा है, तो देखिए सुचालक की बात करते हैं तो ये आपका चांदी हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे बी सही हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है कि रक्त की पीएच मान पूछ रहा है कि कितना पीएच मान होता है रक्त का, ब्लड का, तो ये आपका 7.4 परसेंट, परसेंट नहीं बोलेंगे, बस आपका 7.4 बोलेंगे, ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि दूध निम्न का उदाहरण है, यानी किसका एक उदाहरण है दूध दोस्तों, तो अगर हम दूध की बात करते हैं तो पायस का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, याद रखेंगे, भूलिएगा नहीं। अगला हमारा प्रश्न है कि कौन सा तत्व जो है उर्वरकों में उपस्थित नहीं होता है, तो इसका सही आंसर हमारा 54 का हो जाएगा chlorine, option number C. Set daily basis पे लगाइए और तैयारी जम के कीजिए, ठीक है। अम्लीय विलयन में डुबाए जाने पर नीले लिटमस पेपर का रंग हो, होता है, तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा लाल, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। देखिए अम्ल दोस्तों स्वाद में खट्टा होता है और अच्छे एवं प्रबल अम्ल विद्युत के सुचालक होते हैं। अगला है कि सूची एक को सूची दो में जो है दोस्तों मिलान करके बताना है। चलिए इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। अगर हम मलेरिया की बात करते हैं तो रक्त कोशिकाएं हो जाएगा, और फाइलेरिया की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा लसिका ग्रंथ, ग्रंथ ग्रंथि हो जाएगा, और एंसेफलाइटिस की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा दोस्तों मस्तिष्क, और ल्यूकेमिया जो है ये आपको हो जाएगा बोन मैरो यानी मस्तिष्क मज्जा, मज्जा हो जाएगा। अगला है कि शरीर में ऊतकों का निर्माण होता है किससे, तो प्रोटीन से होता है, ऑप्शन नंबर हमारा देखिए सी सही आंसर हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट और वसा से दोस्तों ऊर्जा प्राप्त होता है। अगला है कि लार किसके पाचन में सहायक है, तो इसका आंसर हो जाएगा स्टार्च, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने बिहार की यात्रा किया था? आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, फाहियान हो जाएगा, ह्वेनसांग हो जाएगा और मेगास्थनीज भी दोस्तों हो जाएगा। देखिए फाहियान जो है चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत आया, मेगास्थनीज जो है आपका चंद्रगुप्त मौर्य के समय भारत आया, और अगर हम ह्वेनसांग की बात करते हैं हेनस्वांग का, तो हर्षवर्धन के समय भारत आए थे। आगे हमारा प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए है, एक और दो। क्लोरोफिल आवश्यक है और जल एवं सूर्य का प्रकाश दोस्तों आवश्यक, यानी आंसर हमारा देखिए यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि हमारी जीभ का वह भाग जो मीठा स्वाद बताता है, तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अग्रभाग। ये जो आगे का हिस्सा होता है वो आपका मीठा स्वाद बताता है। और जीभ स्वाद के लिए दोस्तों आपका उत्पीड़नों का ग्रहण कर, कर, करती है। निम्नांकित में से किसको क्रिकेट में चाइनामैन कहते हैं? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा बाएं हाथ के धीमे गेंदबाज द्वारा फेंकी गई ऑफ ब्रेक गेंद, ऑप्शन नंबर डी। शेरशाह के मकबरे का निर्माण जो है किसने कर किसने करवाया है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा शेरशाह के द्वारा ये करवाया गया है, ऑप्शन नंबर हमारा तिरसठ का ए हो जाएगा। शेरशाह ने रोहतासगढ़ के किला का निर्माण भी किया था। शेरशाह ने पुराना किला की स्थापना भी किया है। अगला है कि एंथ्रोपोल एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये आपको देखने को मिलता है कोलकाता में, ऑप्शन नंबर हमारा ए सही हो जाएगा। अगर वही हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे जैसे मुंबई के बारे में, तो मुंबई में हमारा देखिए इंडियन कैंसर रिसर्च सेंटर है, आपको मुंबई में देखने को मिलता है। और वही अगर हम बात करते हैं दोस्तों जैसे यहाँ पे दिल्ली के बारे में बात करते हैं, नई दिल्ली में क्या है तो नेशनल गैलरी ऑफ आर्ट जो है आपको नई दिल्ली नई दिल्ली में है। निम्नलिखित में से कौन कथक नृत्य का उत्कृष्ट नर्तक है? तो सही आंसर देखिए हमारा हो जाएगा पैंसठ का बिरजू महाराज, ऑप्शन नंबर सी। देखिए बात करेंगे हम पंडित जसराज के बारे में, तो हिंदुस्तानी गा, हिंदुस्तानी गायक हैं। और किशन महाराज की बात करते हैं तो तबला उस्ताद हैं। और एक हमारे हैं अल्लाह रखा तबला। अगला है कि लेसन्स लाइफ टाउट मी जो कि अनोंगली किसकी आत्मकथा है? तो यह आपका हो जाएगा अनुपम खेर का, ऑप्शन नंबर सी। केरल की राजकीय भाषा कौन सी है? केरल की राजकीय भाषा कौन सी है? तो मलयालम। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारे यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। भारत के कितने राज्यों में हिंदी राजा यानी राजभाषा है? तो आंसर क्या होगा? Option number A nine. Antarctica में प्रथम भारतीय स्थायी प्रयोगशाला को क्या नाम दिया गया है? देखिए प्रयोगशाला का नाम दोस्तों अगर हम बात करें दक्षिण गंगोत्री, ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे ए सही हो जाएगा। अगला है कि चकमा निम्न में से किस देश के शरणार्थी हैं? अगर हम चकमा की बात करते हैं तो आंसर हमारा क्या होगा? तो बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर सी।
विश्व रेड क्रॉस दिवस जो है किस तारीख को मनाया जाता है? अगर हम विश्व रेड क्रॉस दिवस की बात करते हैं तो दोस्तों इसका आंसर हमारा हो जाएगा आठ मई को। आठ मई को। पाँच जून को क्या मनाते हैं? तो विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं। और एक हमारा जो इम्पोर्टेंट आपका एग्जाम में हमेशा आता है, एक अल्पसंख्यक अधिकार दिवस अठारह दिसंबर को मनाते हैं। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना सर्वा जन, जनगणना अनुसार सर्वाधिक न्यू लिंगानुपात वाला धर्म हमारा कौन सा है? तो इसका सही आंसर हमारा क्या होगा? इसका सही आंसर हमारा बहत्तर का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सिख हो जाएगा। धन्वंतरी पुरस्कार दिया जाता है तो चिकित्सा क्षेत्र में आजीवन सेवा के लिए दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि एयरफोर्स एडमिनिस्ट्रेटिव कॉलेज जो है कहाँ पर स्थित है? एडमिनिस्ट्रेटिव कॉलेज दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है कहाँ पे बताइएगा, तो कोयम्बटूर में। कहाँ पे? कोयम्बटूर, ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा। और एयरफोर्स एकेडमी हैदराबाद में स्थित है। निम्न में से किन्हें जो है आधुनिक भारत का पिता कहा कहा जाता है? तो ये कहते हैं राजा राम मोहन राय को दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। व्यक्तिगत सत्याग्रह का विचारधारा निम्न में से किसका था? गांधी जी का था, ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। विश्व व्यापार संगठन के अनुसार त्रिमती त्रिमणि पेटी निम्न में से दोस्तों किससे संबंधित है? तो ये आपका संबंध रखता है पीली पेटी से, ऑप्शन नंबर हमारा ए सही उत्तर हो जाएगा। और बात करेंगे हम जैसे हरित पेटी जो है ये आपका हो जाएगा, आ, इसका स्वीकृति से हो जाएगा। एक हमारा दिया गया लाल पेटी, ये आपका हो जाएगा अस्वीकृति से हो जाएगा, ठीक है। अगला कि तारापुर समिति निम्न में से किस एक से संबंधित है, संबंधित थी? तो पूर्ण पूंजी लेखा समपरिवर्तनीयता हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा है कि निम्न में से किस मुद्रा को आईएमएफ की कृत्रिम मुद्रा कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा एसडीआर को, एसडीआर को ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। पिछड़े देशों के लिए रोलिंग प्लान का सुझाव किसके द्वारा जो है दिया गया? तो ये दिया गया था जी मॉडल द्वारा दोस्तों दिया गया था, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा। कार्टाजेना प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? अगर हम संबंध की बात करते हैं तो यह आपको हो जाएगा जैव सुरक्षा समझौता से है, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किस देश को उसकी उर्वरता के कारण जो है रोटी की डालियाँ कहा जाता है, रोटी की डालियाँ कहते हैं? तो ये कहते हैं दोस्तों यूक्रेन को। किसको कहते हैं? यूक्रेन को। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। South Asian football federation championship 2023 का टाइटल जो है किस देश ने जीता है?
तो अपना भारत, ऑप्शन नंबर डी। अगला है कि बीसीसीआई ने पुरुष क्रिकेट टीम का मुख्यालय यानी मुख्य चयनकर्ता जो है किसे नियुक्त किया है? मुख्य चयनकर्ता। सही आंसर हमारा हो जाएगा अजीत आगरकर को, अगरकर, ऑप्शन नंबर सी। अगला हमारा कि पतले प्लास्टिक बैगों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है New Zealand, option number D. Bharat के पहले स्वदेशी रूप से विकसित परमाणु ऊर्जा रिएक्टर का वाणिज्यिक परिचालन कहाँ शुरू हुआ है? तो ये आपका शुरू हुआ है गुजरात में। ये सब करंट अफेयर का है। मैंने देखिए स्पीडी और एडुटेरिया का करंट अफेयर का मास्टर वीडियो बना करके डाल दिया है, वहां से आप जाकर के सारा वीडियो और सारा पॉइंट पढ़ सकते हैं। एक लाख करोड़ रुपए का बाजार पूंजीकरण हासिल करने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कौन बनी है? तो ये बनी है IndiGo, option number D. FIFA world cup, FIFA club world cup 2023 का आयोजन किस शहर में दोस्तों किया जाएगा? तो ये आपका किया जाएगा जेद्दा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए बोला है कि मो जंगल जमी योजना की जो शुरुआत है किस राज्य ने किया है? मो जंगल जमी योजना, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा 89 का ऑप्शन नंबर बी, उड़ीसा। जुलाई 2023 में स्टार्टअप 20 शिखर सम्मेलन 2023 जो है कहां पर आयोजित दोस्तों हुआ है? गुरुग्राम में, ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि योग सत्र हेतु राज्य स्तर पर सर्वाधिक लोगों के एकत्र होने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है किस शहर में बना है? तो ये बना है दोस्तों सूरत में, option number C. Operation ring of yoga का आयोजन जो है किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया आपका भारतीय नौसेना, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे किस अफ्रीकी देश ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा कोष विनिमय 2023 जो है प्रस्तावित किया है? तो ये आपको हो जाएगा केन्या, ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि एनसीआरटी ने एनसीईआरटी ने पाठ्य पुस्तक संशोधन हेतु कितने सदस्यों के पैनल का गठन किया है? तो यह किया है दोस्तों 19 सदस्यीय पैनल का, ऑप्शन नंबर डी। किस मंत्रालय ने लर्निंग मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है सक्षम लॉन्च किया है? तो स्वास्थ्य मंत्रालय, ऑप्शन नंबर ए। संस्कृति मंत्रालय और माई गॉव ने यानी माई गवर्नमेंट ने किस नाम से जो कि सिंगिंग टैलेंट हंट जो है लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा युवा प्रतिभा, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय सेना के आर्ट आर्ट क्या लिखा गया है, आर्टिलरी और मैके मैकेनाइज मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री कोर द्वारा अभ्यास आग्नेयास्त्र आग्नेयास्त्र वन का आयोजन जो है कहाँ पे किया है? तो दोस्तों ये किया गया है पूर्वी लद्दाख में, ऑप्शन नंबर सी। मरुस्थला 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 कानून में सुधार की सिफारिश हेतु गठित पैनल के अध्यक्ष जो है कौन है?
तो ये आपके T K Viswanathan, option number B. आठवीं भारत थाईलैंड डिफेंस डायलॉग का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये किया गया है थाईलैंड में, थाईलैंड में। अगला है कि आईपीएल फ्रेंचाइजी मुंबई इंडियंस का ऑफिशियल बैंकिंग पार्टनर कौन सा बैंक बना है? तो ये बना है IDFC, IDFC first, option number B. दोस्तों सेट हमारा यहीं पर समाप्त होता है। अब आपने कितना प्रश्न सही किया है कमेंट करके बताइए, क्योंकि बहुत लोग का कमेंट आता है कि सर स्कोर पूछा कीजिए कौन कितना स्कोर किया है, और ज्वाइन हो जाइए। देखिए इसमें डिस्कशन बहुत बेहतर वे में दिया गया है, आप डिस्कशन से ही आपका 40 से 50% जो है तैयारी हो जाता है। ये रहा व्हाट्सअप नंबर सतासी छप्पन चौवन पैंसठ तैंतीस, मैसेज कीजिए, Bihar daroga लिखिए। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।